मित्रों, जय माता दी। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी आप सभी का कल्याण करेंगी। मित्रों, वर्ष 2026 में दिवाली पूजा कब है, जानिए सही दिन व तारीख क्या है, पूजा का शुभ मुहूर्त कब है, पूजा विधि क्या है, जानेंगे इस वीडियो में। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करेंगे और वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे। मित्रों, हिंदू पंचांग के अनुसार दिवाली का पर्व हर वर्ष कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की अमावस्या तिथि को मनाया जाता है। इस दिन धन की देवी माता लक्ष्मी, गणेश और कुबेर की पूजा करने से जीवन में सुख समृद्धि आती है। दिवाली का पर्व सुख समृद्धि और वैभव का प्रतीक माना जाता है। यह पर्व मुख्य रूप से पाँच दिनों तक चलता है, जो कि धनतेरस से शुरू होता है और भाई दूज के दिन समाप्त होता है। ऐसी मान्यता है कि दिवाली के दिन स्वयं माता लक्ष्मी धरती पर आती हैं और घर घर में विचरण करती हैं। इसलिए दिवाली पर घरों की साफ सफाई करके विधि विधान के साथ पूजन करने से माता लक्ष्मी की विशेष कृपा होती है। लक्ष्मी पूजा के साथ साथ भगवान कुबेर की भी पूजा की जाती है। दिवाली के दिन लक्ष्मी पूजन से पहले घर की साफ सफाई करें और पूरे घर में वातावरण की शुद्धि और पवित्रता के लिए गंगा जल का छिड़काव करें। साथ ही घर के द्वार पर रंगोली और दियों का एक श्रृंखला बनाएं। पूजा स्थल पर एक चौकी रखें और लाल कपड़ा बिछाकर उस पर माता लक्ष्मी जी और गणेश जी की मूर्ति रख दें। चौकी के पास जल से भरा एक कलश रखें। माता लक्ष्मी और गणेश की मूर्ति पर तिलक लगाएं और दीपक जलाकर जल मोली, चावल, फल, गुड़, हल्दी, अबीर, गुलाल आदि अर्पित करें और माता लक्ष्मी की स्तुति करें। इसके साथ देवी सरस्वती, माता काली, भगवान विष्णु और भगवान कुबेर की विधि विधान के साथ पूजा करें। लक्ष्मी पूजन करने के लिए पूरे परिवार को एक साथ होकर करना चाहिए। पूजन करने के बाद श्रद्धा अनुसार जरूरतमंद लोगों को मिठाई और दान दक्षिणा दें।
मित्रों, अब आपको बता दें कि वर्ष 2026 में दिवाली 8 नवंबर दिन रविवार को मनाई जाएगी। दिवाली पर लक्ष्मी पूजन करने का शुभ मुहूर्त है शाम पाँच बजकर पचपन मिनट से लेकर शाम सात बजकर इक्यावन मिनट तक रहेगा, यानी पूजा की कुल अवधि होगी एक घंटे पचपन मिनट। प्रदोष काल में पूजा का समय होगा शाम पाँच बजकर इकतीस मिनट से लेकर रात आठ बजकर आठ मिनट तक रहेगा। वृषभ काल में पूजा का समय होगा शाम पाँच बजकर पचपन मिनट से लेकर शाम सात बजकर इक्यावन मिनट तक रहेगा।